हेलो, वेलकम बैक. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही आसान तरीका पाइपिंग लगाने का। तो ये मैं बाजू कट करके रखी हुई है, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जोड़ डाला हुआ है, थोड़ा सा कपड़ा कम था, यहाँ पे जॉइंट लगा है। सोलह इंच मुझे रेडी करनी है इसकी, जो पंद्रह मतलब साढ़े पंद्रह इंच मुझे रेडी करनी है। मैंने सोलह इंच रखी है क्योंकि आधा इंच ऊपर सिलाई में चला जाएगा। नीचे जितना बचा है वहाँ पे मार्क करके मैंने यहाँ मेजर करके यहाँ पे मार्क कर लिया है। पाइपिंग बहुत ही सिंपल तरीके से, मतलब कि आपको बनानी नहीं पड़ेगी पाइपिंग, आप बिना बनाए पाइपिंग इसको आ, साथ में ही अटैच कर सकते हो, जिससे कि अपना टाइम भी बच जाता है और फिर भी बहुत आसानी से बिल्कुल सिंपल और बहुत ही अच्छी फिनिशिंग से ये अटैच हो जाती है। तो यहाँ पे मैं दूसरी साइड से भी इस तरीके से मार्क कर रही हूँ, दोनों साइड से बाजू को मार्क कर लिया है, लेकिन ये मार्क तो मुझे सीधी साइड में लगाने हैं, ये मैंने उल्टी साइड में मार्क लगाए हैं यहाँ पे। तो बाद में मैं इसको सीधी साइड में भी मार्क कर लूँगी जब मशीन पे जाऊँगी। तो बस इतना सा ही मार्क लगाना है इसको। ये वाला जो मार्क लगाया था मैंने यहाँ पे, इसको सीधी साइड से मार्क कर दूँगी यहाँ पे ऐसे। तो जितना भी आपको फोल्ड करना है ना, वो मतलब जितनी आपको लेंथ चाहिए, लेंथ के बाद जितनी भी आपको बाजू रखनी है, फोल्ड करनी है, वो वाला वहाँ पे आपको इस तरह का मार्क लगाना है। तो अब मैंने पाइपिंग के लिए ये एक डोरी ले ली है और ये एक जो है ना पट्टी ले ली है, मतलब फैब्रिक लिया है। ये ये एक इंच का है, एक इंच या पौना इंच का आप ले सकते हो आराम से। इसमें ही पाइपिंग बहुत अच्छी बन जाती है, या तो पौना इंच का चौड़ाई हो या एक इंच की। ये डोरी ली है मैंने पाइपिंग वाली। तो बहुत सिंपल होता है। लंबाई जो है ना, आ, मतलब इसकी पाइपिंग की जो आपकी जहाँ भी आप पाइपिंग लगाना चाहते हैं उसकी लेंथ के हिसाब से आप ले जी लीजिए। आपको यहाँ पे ना डोरी को काटने की ज़रूरत नहीं है, डा काट के ना डोरी बेकार हो जाती है। आ, कई बार होता है चलो नाप के हम काट भी लेते हैं, तो ये भी अच्छा तरीका है। तो इस तरीके से ऐसे लगाओ। देखो डोरी को अंदर मैंने लगाया कपड़े के, यहाँ पे ना टांका लगा दूंगी ताकि वो खींचे नहीं। यहाँ पे थोड़ा सा डोरी के ऊपर से मैं जो सिलाई है लगाना शुरू करूँगी ताकि ये डोरी जो है कपड़े के साथ अच्छे से जम जाए। तो ये जो मैं पाइपिंग लगाना शुरू कर रही हूँ ना, ये बाजू के वो जो फैब्रिक है उसके उल्टी साइड में है, अंदर की साइड जो आप सिलाई देख रहे हैं ना, मैंने जॉइंट लगाया हुआ है, जो अंदर की साइड जॉइंट आता है, तो वो अंदर की साइड से कॉर्नर पे पाइपिंग लगानी शुरू की है। खुला वाला साइड बाहर की ओर और, और जो बंद साइड है यहाँ अंदर की ओर, ये वाली बंद साइड है इसकी। तो इस तरीके से ये जो धागा है अंदर जो डोरी डाली है, बिल्कुल इसके बाजू में, बिल्कुल इसकी जड़ में सिलाई लगाते जाना है। मैंने यहाँ पे ना डोरी वाली जो पाइपिंग हम लगाते हैं, पाइपिंग फुट मैंने चेंज कर लिया है।
पाइपिंग फुट से मैं ये पाइपिंग जो है लगा रही हूँ, क्योंकि डोरी के ऊपर मशीन अच्छे से चलती नहीं है और फिनिशिंग से आपकी पाइपिंग नहीं लगेगी। इसलिए आप कोशिश करें कि फुट पाइपिंग ही, पाइपिंग फुट ही यूज़ करें डोरी ये पाइपिंग लगाने के लिए, डोरी वाली पाइपिंग लगाने के लिए स्पेशली। तो इस तरीके से इसको इस तरह से डोरी अंदर डालते जाइए कपड़े के साथ में और इस तरीके से बिल्कुल इसके जड़ में सिलाई लगाते जाइए। बहुत ही सिंपल तरीका है। आप सबसे पहले आप पाइपिंग बनाओ, उसके बाद आप यहाँ पे अटैच करो तो आपको सिलाई लगाने का टाइम बच जाएगा, काफ़ी सारा टाइम सेव हो जाता है। और दूसरा है कि सिलाइयाँ कम लगती हैं इस तरीके से। तो आप देखो ऐसे लग गया, इसको सीधा कर लिया है ना। सीधा करने के बाद एक फोल्ड ऐसे करना है बाहर की ओर, इसको दूसरा फोल्ड यहाँ करना है। ये जो मार्क लगाया है बिल्कुल इसके ऊपर ऐसे, जितना हमको फोल्ड करना है हमने यहाँ पे मार्क लगाया था ना, बस वहाँ पे ही इसको रख के इसकी जड़ में सिलाई लगानी है। मतलब ना तो कपड़े के ऊपर आए सिलाई फैब्रिक के ऊपर, ना ही पाइपिंग के ऊपर आए सिलाई। पाइपिंग और जो फैब्रिक का जॉइंट है ना, जो हमने सिलाई लगाई है, इसके अंदर सिलाई लगानी है। सिलाई ऐसे लगेगी इस पे जैसे कि हाँ, पता ही नहीं चलेगा कि सिलाई लगी है। तो वो बिल्कुल मतलब गुम हो जाती है सिलाई जब इस तरीके से हम सिलाई लगाते हैं। तो पाइपिंग और फैब्रिक के बीच में जो जॉइंट लगा है ना, बस उसी के अंदर जड़ में सिलाई लगानी है। बहुत सिंपल तरीका है, बहुत जल्दी इस तरीके से पाइपिंग लग जाती है। जैसे मैंने फोल्डिंग के ऊपर पहले मार्क लगाया है ना, अगर आपको मार्क नहीं लगाना है तो आप यहाँ पे कपड़ा फोल्ड करके उसके ऊपर प्रेस भी कर सकते हो, तो अभी बहुत आसानी से यहाँ पे पाइपिंग लग जाती है। तो मैं मार्क लगा के ही ज़्यादातर करती हूँ। अगर कोई सिल्क वाला कपड़ा है, जैसे है ना साटिन का है, नहीं टिकता है, बहुत इधर उधर जाता है, तो उसको प्रेस करके भी लगा लेती हूँ। तो देखो इस तरीके से ये पाइपिंग लग गई है, बहुत अच्छी लगी है। इसको इस तरीके से फोल्ड कर देना है। अब इसके ऊपर लगा देनी है कच्ची सिलाई। कच्ची सिलाई इसलिए लगानी है कि ये जो पट्टी है ना, इसके ऊपर मैं बाद में तरपाई करूँगी। तो अगर आपको तुरपाई नहीं करनी है तो आप नॉर्मल सिलाई उल्टी साइड से इसको लगा दीजिए, बिल्कुल पट्टी के कॉर्नर में। तो सिलाई भी लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं इसको तुरपाई करने वाली हूँ, इसलिए यहाँ पे मैं कच्ची सिलाई लगा रही हूँ। तो बहुत ही आसान तरीका है, बहुत ही जल्दी लग जाता है, कम सिलाइयाँ लगती हैं और टाइम भी बचता है और सिंपल भी है। आप कोई भी या चाहे आप बिगिनर्स भी हैं तो भी आप इसको आसानी से लगा लेंगे। तो इस तरीके से सीखने के बाद आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे अपना एक्सपीरियंस कमेंट में ज़रूर शेयर कीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.